हेलो गाइस, मैं नाम Dr Deepak Aanjna और क्या आज की वीडियो का मेन टॉपिक जो बात करने का वो है कि पोस्ट Fmge इंटर्नशिप हो गई, जॉब कर रहे थे, अब life में क्या है, Neetpg क्या करना है, कैसे करना है, अभी क्या सोच रहा हूँ मैं खुद भी मेरी Neetpg के बारे में, बहुत सारी चीज़ों पे आज बात करेंगे। खासकर एक पर्सपेक्टिव ऑफ Fmge की, मतलब हम लोग जब Fmge exam पास करते हैं, हमको एक्चुअली कभी कॉलेज में बोला ही नहीं था कि आपको पीजी भी करना है। तो हमारा ऐसा था कि बस हमको Fmge करना है। एक बार Fmge जैसे हमारा पास हुआ, उसके बाद हम उस फेज़ में चले गए बिल्कुल एक स्लो वाले में। इंटर्नशिप हुई, इंटर्नशिप के बाद पढ़ाई छूट गई, जॉब ज्वाइन कर ली, सो वो एक रिदम ही टूट गया और उसके बाद पीजी प्रिपरेशन हो ही नहीं पाई कभी। अब मैं I was working as a medical officer, अब वहाँ पे इतना ज़्यादा हेक्टिक नहीं था, बट फिर भी पढ़ाई नहीं हो पाती क्योंकि आपको पढ़ाई के लिए एक माहौल चाहिए, आप अकेले पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाता है चीज़ों का। उसके साथ साथ खा-, खासकर क्या है कि Fmge के साथ बड़ा इशू, क्योंकि हमको कभी किसी ने बोला नहीं था कि पीजी प्रिपरेशन करना है, तो हमारा वो माइंडसेट कभी पीजी वाला नहीं था। जैसे आई एम जीज़ के लिए क्या होता है इंडिया में कि भाई उनको पता है कि फर्स्ट ईयर से कि उनको, अ, पीजी करना है, तो उनके माइंड में हमेशा वही रहता है पीजी, तो वो उसके लिए पढ़ते हैं। उसके लिए हम लोग Fmge के लिए पढ़ते हैं। हम जैसे एक बार Fmge करते हैं उसके बाद पता नहीं क्या होता है, वो Fmge की खुशी इतनी होती है पास होने की कि हम फिर उस फेज़ में, स्लो वाले फेज़ में चले जाते हैं, क्योंकि शायद हमें किसी सीनियर ने कभी ये चीज़ बोली ही नहीं, आ, कि, आ, क्योंकि हमें किसी सीनियर ने कभी ये चीज़ बोली ही नहीं कि आपको पढ़ना है, पीजी करना है, तो माइंड में टारगेट नहीं होता था कभी भी, उस वजह से। सो, अभी मैं एक साल से Medical officer की जॉब कर रहा हूँ और अब मुझे जैसे एग्ज़ाम पोस्टपोनमेंट हुआ, पहले तो मैंने सोचा था कि अब मार्च में अगर एग्ज़ाम हो जाता है तो मार्च के बाद अप्रैल से जॉब छोड़ के कोचिंग ज्वाइन करूँगा आराम से, अगले साल 25 के लिए प्रिपरेशन करने की सोच रहा था पहले। पर जैसे एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ, जुलाई में हुआ, तो मैंने सोचा कि यार अब काफ़ी सफिशिएंट टाइम में प्रिपरेशन कर लिए, एटलीस्ट पाँच, चार पाँच मंथ हैं, तो हम पाँच मंथ अगर अच्छे से देंगे तो कर सकते हैं। इसलिए मैंने जॉब छोड़ने का सोचा और बहुत जल्दी छोड़ने भी वाला हूँ जॉब में उस चक्कर में, और ताकि अपना पूरा फोकस मैं अपनी पढ़ाई पे दे पाऊँ पीजी, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है ना कि, अ, पीजी करना आज के टाइम में बहुत ज़रूरी है कि आप माइंड में एटलीस्ट आप करो, उसके बाद एटलीस्ट आपको क्लैरिटी तो आ जाएगी ना आप life में करना क्या है। अभी क्या है कि आप जॉब भी कर रहे हो, सोशल मीडिया भी चल रहा है, आपको पता ही नहीं है कि आपको फ्यूचर में क्या करना है। क्योंकि, अ, ये मुझे पक्का पता था कि मैं life टाइम Medical officer तो नहीं रह सकता हूँ, मैं एमओ की जॉब life टाइम नहीं कर सकता हूँ, मैं, अ, मैं उस जॉब के लिए नहीं बना हूँ, क्योंकि, अ, वहाँ, वहाँ कोई ग्रोथ नहीं है। आपको, आप बस रोज़ जा रहे हो आ रहे हो, वही सेम आपका बेसिक मेडिकेशन प्राइमरी हेल्थ वाला चल रहा है, तो फर्स्ट एड कुछ मतलब नया कुछ सीखने का मिलता ही नहीं वहाँ पे। That is the main issue with the medical officer job, वो भी खासकर P H C U, P H C U इन सब पे। हाँ, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वगैरह में फिर भी सीखने को मिलता है, बट आउटपुट फिर उतना नहीं है, क्योंकि एट द एंड तो आप अगर खुद का पर्सनल सेटअप भी डालने का सोचते हो या प्राइवेट प्रैक्टिस करने का भी सोचते हो तो उसके लिए तो आपको पीजी करना ही है। हाँ, पहले होता था कि आज से दस पंद्रह पंद्रह साल पहले लोग एज ए MBBS भी छोटी जगह में काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, बट आज के टाइम पर ऐसा है कि पीजी नहीं करोगे तो कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए जूनियर्स भी हैं, बाकी भी जो अभी कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, तो प्लीज़ आपका फोकस आप Fmge पे ना रख के Neetpg पे रखो, क्योंकि अगर आप कॉलेज से ही उसके लिए पढ़ते आओगे तो आप यहाँ आके आपको डबल नहीं पढ़ना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने Fmge के लिए अच्छे से पढ़ा, उसमें बहुत मोटिवेशन था, वो मोटिवेशन अब नहीं आता है। पर आप जैसे, अ, F M G, अ, Fmge के लिए पढ़ा, अब वापस से फिर से हम पीजी के लिए पढ़ रहे हैं, तो उतना ड-, दो दो बार हमको क्यों पढ़ना है ना। अगर ये चीज़ किसी एक सीनियर ने हमको बोली होती और उस सीरियस वे में बोली होती तो शायद हमको डबल नहीं पढ़ना पड़ता। तो आप लोग पढ़ो ही पीजी के लिए, ताकि Fmge तो ऐसे ही हो जाए। सो, मुझे जूनियर्स के बहुत मैसेज आते हैं कि कोई एक ऐसा ऐप बताओ जहाँ हमें सब कुछ मिल सके। We can't afford multiple apps for dissection videos, detail subject videos और Q bank. So I want to tell you about one app, Manipal MedAce app, जहां आपको सब कुछ कवर हो जाएगा। आपका Manipal MedAce app is an app for first and second prop MBBS students to master their basics and they have a product for students preparing for NEET PG and NICT और Fmge as well. Uh, इसमें आपको मिलता है Dissection Videos से लेके 19 सब्जेक्ट्स के डिटेल वीडियोस हो, एमसीक्यू हो, स्टडी प्लानर हो, टेस्ट, सब एक ही ऐप पर आपको कवर हो जाएगा। इसमें डाइसेक्शन लैब मिलती है, bit size exam focus repository of cadaveric dissection modules with focus on clinical correlations, Linker videos. Linker videos are repetitive case based linker videos that provide pre clinical exposure at com and integration between the subjects via cases. They provide 10 linker videos covering predominantly presenting clinical cases in the 10 organ systems. 3D module. The 3D modules are interactive. A learner can explore the structure and organs and comprehend interactive anatomical structure, enabling a more comprehensive understanding of the human body. Study plan. अब आपको स्टडी प्लान के लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। Manipal medace app आपको खुद स्टडी प्लान बना के देगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन एक पूरे प्लान के साथ चल सके। Q bank. Q bank 21 subjects covered and arranged as per CBME curriculum. Content is segregated as a must knows, nice to knows and may knows. PYQ segregation as per topic wise. Test. Any competitive exam preparation is incomplete without assessment. This is a critical part that complete our learning journey. So, uh, Manipal MedAce app provides subject wise test, revision test, mini test and grand test. Notes, handwritten and crisp notes, जिससे आप easily subject को revise कर सकते हो। Uh, I really recommend you using this app. They have, uh, launched a limited period 3 month subscription at a nominal price. Use the coupon code MBBS24 to avail 45% off on the subscription charges. So आप Manipal medace app try कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ऐसा था कि अब पढ़े क्या, कहाँ से पढ़े, क्या करे, तो अभी मैं खुद भी उसी कन्फ्यूजन में हूँ कि कहाँ से चीज़ें प्रिपरेशन करनी चाहिए, क्योंकि यार 4-5 मंथ्स का टाइम है। अब इन 4-5 मंथ्स में कितनी चीज़ें कर सकते हैं, कहाँ से थोड़ा बहुत देख के चीज़ों को उस में रिवाइज़ कर पाएँ इफेक्टिवली, वो बहुत बड़ा इशू हो जाता है। अब मैं तो यही बोलूँगा कि बाकी जितने भी लोग हैं जो लोग पढ़ रहे हैं अभी, खासकर जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो स्पेसिफिकली कि please focus on PG. PG अच्छे से प्रिपरेशन आप अभी से कॉलेज डेज में स्टार्ट कर दोगे तो चीज़ें धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। खासकर गौतम नगर की बात करें, जब से मैं गौतम नगर आया हूँ यार, यहाँ का माहौल पॉजिटिव नेगेटिव दोनों साइड से आपको मिलता है। आपका पर्सपेक्टिव क्या है उसके बेसिस पे डिपेंड करता है कि क्या माहौल है। क्योंकि अब यहाँ पे अब जून वाला जो अटैम्प्ट है उसमें मेजोरिटी अटैम्प्ट वाले लोग होते हैं, तो उन अटैम्प्ट वाले लोगों को देख के आपको लगेगा कि यार कितने लोग फेल हो रहे हैं, कितने लोग डिसअपॉइंटेड हैं, कितने लोग दुखी हैं। बट आपको पॉजिटिव साइड भी देखनी है, क्योंकि घर पे बैठ के पढ़ना ऑब्वियसली काफ़ी मुश्किल होता है। मेरे मुझे भी गौतम नगर आने का सबसे बड़ा मेन रीज़न वही है कि घर पे बैठ के नहीं पढ़ाई होती है। आपका एक अगर कंफर्ट जोन में आप चले जाते हो तो फिर नहीं पढ़ाई होती है। हाँ, गौतम नगर आने से ये है कि आपको एक लाइब्रेरी ज्वाइन करी है आपने, आप लाइब्रेरी जा रहे हो, आप रोज़ रेगुलरली पढ़ रहे हो, आप दूसरे लोगों को पढ़ते हुए देख रहे हो, तो उससे क्या है कि ईजी हो जाता है काफ़ी कि हाँ चलो बाकी लोग भी पढ़ रहे हैं। आप अब कितने दिन नहीं जाओगे ना लाइब्रेरी, लाइब्रेरी जाकर आप बैठे भी हो, अगर आप फ़ोन भी चला रहे हो तो आप कितने दिन चलाओगे, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, दो, दो दिन बाद आपको खुद को लगेगा ना कि मैं क्या कर रहा हूँ लाइफ के साथ में। जब तक जॉब होती है तब तक हमारे माइंड में एक सेटिस्फेक्शन होता है कि यार ठीक है पीजी नहीं भी हुआ तो जॉब तो है, बट अब जॉब छोड़ने के बाद लगेगा कि नहीं अब तो कुछ भी नहीं है, अब तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो कभी-कभी अपने आप को खुद को एक प्रेशर बिल्डअप करना पड़ता है। बिना प्रेशर के ना हम लोग पढ़ाई नहीं कर पाते। जैसे बचपन में घर वाले नहीं लठ लेके खड़े होते हैं, हमारे घर पे तो होता था गाँव में कि दादाजी एक डंडा लेके बैठते थे, हम सब भाई बहन ऐसे बैठते थे, तो डंडे के सामने पढ़ाई करने की आदत है कि जब तक वो डंडा नहीं होगा सामने, तो वो डंडा अब लाइफ है। वो जो लाइफ अब आपको दिख रही है सामने की, अब ये टाइम है पच्चीस छब्बीस साल की एज का कि अब अगर हम सीरियस नहीं होंगे किसी चीज़ को लेके तो फिर कब होंगे, क्योंकि जब तक हम पीजी नहीं करेंगे लाइफ में बाकी बहुत सारी चीज़ें करनी है ना। आप माइंड आपका कभी क्लियर ही नहीं होगा कि आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, तो वो माइंडसेट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। उसी लिए ये है कि अब एटलीस्ट अच्छे से प्रिपरेशन हो जाए, और उसीलिए मैं भी बाकी बहुत सारे जो सीनियर्स हैं उनसे भी गाइडेंस ले रहा हूँ कि क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्योंकि सबको कन्फ्यूजन होता है। जो कन्फ्यूजन मुझे Fmge के टाइम होता था वो मुझे Neetpg के टाइम भी हो रहा है कि यार कहाँ से प्लानिंग बनाऊँ, क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है। मतलब Fmge के टाइम भी मुझे उस टाइप की गाइडेंस नहीं मिल पाई थी, इसलिए मैंने मेरा YouTube चैनल स्टार्ट किया था, सारी चीज़ स्टार्ट करी थी। सेम मेरे साथ Neetpg में भी हो रहा है, क्योंकि देखो टॉपर्स की बातें नहीं पसंद आती कि टॉपर्स ने पढ़ा है वो ऑब्वियसली पाँच छः साल से पढ़ रहे हैं, अब उनके गाइडेंस के बेसिस पे आप छः महीने में अगर आपको करना है तो आप नहीं कर सकते। आपको चाहिए कोई आपके जैसा। फॉर एग्जाम्पल मैं एवरेज स्टूडेंट्स हूँ, मुझे मैं इतना हाई पावर पढ़ने में नहीं हूँ, तो मुझे चाहिए कि कोई मेरा जैसा बंदा बोले कि हाँ यार ये ये कर ले, चार पाँच मंथ में हो जाएगा तेरा। तो वो वाला गाइडेंस Neetpg में अभी तक तो मुझे नहीं मिला है। तो होपफुली ये स्ट्रगल हो चार पाँच महीने का, देखते हैं। मुझे नहीं पता कि मैंने जो डिसीजन लिया है वो सही है नहीं है, होगा पीजी में नहीं होगा, मुझे उसकी कोई क्लैरिटी नहीं है। बट ये है कि अब तो करना तो है ही, माइंड में वो है कि बिना करे तो कोई मतलब है नहीं, तो कब तक हम उस चीज़ को लेके बैठे रहेंगे, तो इसीलिए वो करेंगे अब आराम से प्रिपरेशन स्टार्ट, और उसके बाद देखते हैं कैसी प्रिपरेशन जाती है, क्या होता है। आप लोग जो भी अभी Fmge की प्रिपरेशन कर रहे हो या Neetpg कर रहे हो, प्लीज़ थोड़ा अच्छे से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करो, खासकर कॉलेज वाले स्टूडेंट्स है तो कॉलेज में ही पढ़ना चालू करो। बाकी और भी आपको कुछ डाउट्स होते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लस Manipal medace app की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ जाके आप इसकी ऐप को चेक करिए और उसके बाद आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video and do subscribe the channel. Thank you so much.